नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग Coordinate Geometry में section formula को डिस्कस करेंगे कि क्या होता है section formula, यानी कि विभाजन सूत्र। तो मान लेते हैं कि यह एक रेखाखंड ए बी है, लाइन सेगमेंट ए बी है, जहां पे ए का कोऑर्डिनेट x one y one है और बी का कोऑर्डिनेट x two y two है। अब मान लेते हैं कि कोई पॉइंट पी है जो इस लाइन सेगमेंट को इंटरनली m1 और m2 के अनुपात में डिवाइड करता है, यानी कि यह एक जो पॉइंट P है वो ये रेखाखंड को दो पार्ट में डिवाइड करता है, जो कि अनुपात है m1 और m2, यानी कि हम कह सकते हैं कि PA by PB equals to हो जाएगा m1 by m2। तो अब हमें इस P का कोऑर्डिनेट निकालना है कि यह P का कोऑर्डिनेट क्या होगा। तो section formula के यूज से हम इस P के कोऑर्डिनेट को ज्ञात कर सकते हैं। तो अभी हम मान लेते हैं कि P का कोऑर्डिनेट x, y है और इसी x, y का वैल्यू हम section formula की मदद से ज्ञात करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम लोग मान लेते हैं कि यह एक x axis है और यह एक y axis है। अब पॉइंट A से हम x axis पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं जो कि R पे टच करता है। तो R का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा दोस्तों, x one zero, क्योंकि ये x axis पे लाई करता है। सिमिलरली पॉइंट P से भी हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं x axis पे जो कि S पे टच करता है, जहां पे x का कोऑर्डिनेट हो जाएगा x zero, तथा B से भी एक परपेंडिकुलर हम ड्रॉ करते हैं x axis पे जो कि x के T point को टच करता है, जहां पे T का कोऑर्डिनेट हो जाएगा x टू जीरो। ठीक है दोस्तों, अगेन हम क्या करते हैं कि पॉइंट A से PS पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं जो कि Q पे टच करता है, तथा पॉइंट P से BT पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं जो कि पॉइंट C को टच करता है। ठीक है, अब हमारे पास दो ट्रायंगल्स हो गए, ट्रायंगल्स PAQ तथा ट्रायंगल्स BPC। ये हमें दो ट्रायंगल्स प्राप्त हो गए। अब इस दोनों ट्रायंगल्स में हम देख सकते हैं दोस्तों कि angle PAQ equals to हो जाएंगे एंगल BPC के। क्यों हो जाएंगे? क्योंकि ये आपस के अल्टरनेट एंगल है, एकांतर कोण है।
और geometry में जानते हैं दोस्तों कि अल्टरनेट एंगल जो होते हैं, एकांतर कोण जो होते हैं, वो आपस में बराबर होते हैं, क्योंकि ए क्यू और पी सी दो पैरेलल लाइंस है और ए बी एक कोई तिर्यक लाइन, क्रॉस लाइन उसको कट कर रही है। इस कारण से एंगल पी ए क्यू और एंगल बी पी सी आपस में अल्टरनेट एंगल हो जाएंगे और जो कि आपस में बराबर होते हैं। उसी तरह से आप देख सकते हैं कि angle P Q A equals to angle B C P equals to 90 degree हो जाएंगे, क्योंकि ये समकोण है, 90 डिग्री के कोण है। तो अब ये दोनों त्रिभुज में दो एंगल्स आपस में बराबर होंगे, इसका मतलब है कि जो बचे हुए तीसरा एंगल्स हैं ए पी क्यू और पी बी सी, ये भी आपस में बराबर हो जाएंगे, यानी कि ये दोनों त्रिभुज के तीनों कोण आपस में बराबर हैं। तो हम सिमिलरिटी के कंडीशन से, समरूपता के कंडीशन से जानते हैं कि अगर किसी दो त्रिभुज के तीनों कोण आपस में बराबर हैं तो वो दो त्रिभुज जो है वो समरूप होंगे, सिमिलर होंगे। यानी कि हम कह सकते हैं कि triangle P A Q is similar to triangle B P C. अब जब दो त्रिभुज आपस में सिमिलर हैं तो हम जानते हैं कि उनके जो साइड्स हैं उनका रेशियो सेम होगा, यानी कि उनके भुजा अनुपातिक होंगे। यानी कि हम कह सकते हैं कि A Q by P C equals to हो जाएंगे P Q by B C और ये बराबर हो जाएंगे P A by P B के। और जो हमें P A by P B मालूम है कि ये M one by M two के बराबर है, यानी कि हम इनको लिख सकते हैं कि A Q by P C equals to हो जाएंगे M one by M two and P Q by B C ये भी हो जाएंगे M one by M two. अब इसको हम इक्वेशन एक मान लेते हैं और इसको हम इक्वेशन दो मान लेते हैं। अब यहाँ से दोस्तों हमें इक्वेशन एक के लिए ए क्यू और पी सी का वैल्यू चाहिए, तो ए क्यू और पी सी का वैल्यू हम इस फिगर से फाइंड आउट कर लेंगे कि ए क्यू इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, O S minus O R, और ओ एस का वैल्यू है एक्स, ओ आर का वैल्यू है एक्स वन, यानी कि ये हो जाएगा एक्स माइनस एक्स वन। उसी तरह से पी सी इक्वल्स टू क्या हो जाएंगे, ओ टी माइनस ओ एस, जो कि बराबर हो जाएंगे एक्स टू माइनस एक्स के।
उसी तरह से इक्वेशन टू के लिए हम PQ और BC को अगर ज्ञात करते हैं तो PQ इक्वल्स टू हो जाएगा PS minus जो कि बराबर हो जाते हैं QR का वैल्यू हो AR के बराबर हो जाएगा।
QS के।
तो हम कह सकते हैं कि ये हो जाएंगे y माइनस वाई वन। और उसी तरह से अगर BC का वैल्यू आप निकालना चाहें तो BC इक्वल्स टू हो जाएगा BT माइनस सी टी, और CT का वैल्यू जो है वो PS के बराबर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा y2 माइनस वाई वन। अब हमें इन चारों का value A Q, P C, P Q और BC, ये चारों का वैल्यू हमें मिल गया। तो इसको हम इक्वेशन एक और दो में रखने से हमें x और y का वैल्यू मिल जाएगा। तो AQ और PC का वैल्यू इक्वेशन वन में रखने पे हमें क्या ज्ञात होता है, चलिए देखते हैं। AQ by PC equals to M one by M two है, तो AQ के वैल्यू हो जाएगा x minus x one by x two minus x equals to हो जाएगा m one by m two. अब इसको आप सोल्व करेंगे तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन जब आप करेंगे तो हो जाएगा एल एच एस में m two x minus m two x one equals to m one x two minus m one x. अब यहां से x वाले को हम एक साइड ले आएंगे और x one x to को हम राइट हैंड साइड में ले जाएंगे, तो हमें क्या मिल जाएगा इधर से एल एच एस में m one plus m two into x equals to हो जाएगा m one x two plus m two x one, और यहाँ से हम x का वैल्यू निकालेंगे तो ये हो जाएगा m one x two plus m two x one divided by m one plus m two, ये x का वैल्यू निकल गया। उसी तरह से y को वैल्यू को निकालने के लिए इक्वेशन दो का यूज करेंगे, जहां पे हम इक्वेशन दो में PQ और BC के वैल्यू को पुट करेंगे। तो PQ का वैल्यू क्या हो जाएगा y minus y one by y two minus y one equals to हो जाएगा m one by m two. अब यहां से आप क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो हो जाएगा m two y minus m two y one equals to m one y two minus m one y one. अब यहां से आप दोस्तों y वाले को एक साइड ले जाएंगे और y one y two वाले को दूसरे साइड ले जाएंगे, तो आपको पता चल जाएगा कि m one plus m two into y equals to हो जाएगा m one y two plus m two y one. यहाँ से y का वैल्यू आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि m one y two plus m two y one divided by m one plus one m two, यानी कि y का वैल्यू ये आ जाएगा। तो यही जो x और y का वैल्यू है वो हमें मिल गया, और इसी को हम लोग section formula कहते हैं। यानी कि डायरेक्ट इस फार्मूला का यूज करके अगर ये a और b का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है हमें और अनुपात रेशियो दिया हुआ है, तो हम डायरेक्ट इस फार्मूला का यूज से पॉइंट P का कोऑर्डिनेट निकाल सकते हैं। अब इसको याद रखना बहुत ही आसान है। अब देखिए कि m1 को x2 के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे यानी कि वन वाले को टू के साथ मल्टीप्लाई करो और टू वाले को वन के साथ मल्टीप्लाई करके नीचे में रेशियो के एडिशन से डिवाइड कर देंगे। यानी कि m1 को x2 के साथ मल्टीप्लाई कर दिया और m2 को x1 के साथ मल्टीप्लाई करके m1 और प्लस m2 से डिवाइड कर दिया। उसी तरह से y को फाइंड आउट करने के लिए m1 को y2 के साथ मल्टीप्लाई कर दिया तथा m2 को y1 के साथ मल्टीप्लाई करके ऐड कर दिया और उसको डिवाइड कर दिया m1 प्लस m2 से। तो ये section formula है। अब इसी में कुछ स्पेशल केस होते हैं दोस्तों, यानी कि अगर m1 के जगह पे k1 अनुपात वन दिया हो, यानी कि अगर ये पॉइंट इस लाइन सेगमेंट को k1 अनुपात वन के रेशियो में डिवाइड करता है तो p का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, तो m1 और m2 के जगह पे हम k1 और 1 को पुट कर देंगे तो क्या मिल जाएगा हमें, x का और y का coordinate kx2 plus x one by k plus one और k y two plus y one divided by k plus one. Simple.
उसी तरह से एक और स्पेशल केस टू है।
जिससे डायरेक्ट एग्जामिनेशन में बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि अगर पॉइंट P किसी रेखाखंड को, किसी लाइन, लाइन सेगमेंट को मिड पॉइंट पे डिवाइड करता है तो वह मिड पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या होगा, यानी कि m1 और m2 आपस में बराबर हो गए, यानी कि अनुपात वन अनुपात वन के अनुपात में डिवाइड किया, तो m1 और m2 के जगह पे हम लोग वन इज टू वन कर देंगे, यानी कि m1 और m2 के वैल्यू को वन वन रखेंगे इस फॉर्मूला में, तो हमें यहाँ से मिड पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या आ जाएगा, x one plus x two by two और y का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, y one plus y two by two. यानी कि अगर दो पॉइंट ए और बी का दिया हुआ है और उसके मिड पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकालने के लिए कहा जाए तो सिंपल हो जाएगा x one plus x two by two और y one plus y two by two. यही दो स्पेशल केस जनरली पूछे जाते हैं दोस्तों। अब इस पे हम नेक्स्ट वीडियो में जो प्रॉब्लम है NCERT टेंथ क्लास के वो लाते रहेंगे दोस्तों।